सो हे गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, स्वागत है आप सबका आपके अपने youtube channel education party में। सो गाइस, आज बात करने वाले हैं एक सीरियस इश्यू के ऊपर। गाइस, इश्यू है Haryana Board Exam's 2021 को लेकर। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट है गाइस, वो बहुत परेशान हैं। परेशान क्यों हैं? Exam timing को लेकर। हाँ गाइज, आपने बिल्कुल सही सुना, जो Exam Timing है अब की बार उसे गाइज रिड्यूस कर दिया गया है। पहले आपको तीन घंटे मिलते थे उसी पेपर को करने के लिए, अब आपको ढाई घंटे दिए जाने की बात बोर्ड की तरफ से कही गई है। आपकी डेट शीट रिलीज हो गई है, उसमें भी टाइम ढाई घंटे ही दिखाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो गाइज आपकी डेट शीट, यहाँ पर आप देखिए साढ़े बारह से तीन पी एम, यानी कि ढाई घंटे, यानी कि भाई ढाई घंटा। और अब की बार भाई पेपर भी दो कर दिए गए हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि भाई एक पेपर है वो ऑब्जेक्टिव किया गया है, यानी कि उसमें छोटे प्रश्न आएंगे, लेकिन उन छोटे प्रश्नों का हाल भी मैं तुम्हें आगे चल के दिखाऊंगा। अब बात करते हैं कि भाई इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या है। गाइस, इस वीडियो को बनाने का मकसद इतना है कि भाई ये जो टाइमिंग है ये चेंज होना चाहिए। अब मैं ये बात आज क्यों बोल रहा हूँ गाइस, ये बात मैं पहले क्यों नहीं बोला, आप लोग बिल्कुल ये क्वेश्चन पूछेंगे, क्योंकि गाइज कल मेरे सामने भाई एक भाई ने कमेंट किया, मेरे से बात की, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हो रविंद्र पुनिया भाई हैं जो कि क्लास इलेवेंथ में हैं। इन्होंने मुझे कल यहाँ पर कहा, जो टेंथ ट्वेल्थ वाले ये सोच रहे हैं कि चालीस के एम सी क्यू आएंगे, बहुत अच्छे परसेंट ले लेंगे, वो लाइटली मत लो। एम सी क्यू को बहुत हार्ड एम सी क्यू आए, यानी कि एम सी क्यू आए हैं वो बहुत हार्ड आए हैं भाई के इलेवेंथ के फिजिक्स और मैथ के एग्ज़ाम में पहले वाला पैटर्न ही बेस्ट था। यानी कि यार भाई ने जैसे ये कमेंट किया, फिर मैंने भाई से बातें की, क्योंकि ये इश्यू है ये टेंथ ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट के लिए है, जिनके लिए भाई मैं रोज़ वीडियो बनाता हूँ। सो गाइस, जैसे ही मैंने भाई से आगे बात की, इन्होंने देखी आगे क्या कहा, हाँ सर सच बोल रहा हूँ, मैथ के एग्ज़ाम जिस तरह का था ढाई आवर्स कम थे, पूरे तीन आवर्स देने थे। वन मार्क में जो पहले चार नंबर में क्वेश्चंस आते थे वो दिए गए थे, यानी कि भाई वन मार्क के क्वेश्चन तो दिए गए थे, लेकिन वो क्वेश्चंस इतने लेंथी थे कि भाई चार चार नंबर वाले जो क्वेश्चंस पहले आते थे उतने लेंथी, यानी बहुत ही हार्ड यहाँ पर जो पेपर था वो दिया गया है इलेवेंथ क्लास में फिजिक्स और मैथ का, ऐसा भाई ने कहा। फिर मैंने भाई से कहा कि भाई मैं आपका ये कमेंट है ये पब्लिकली बता सकता हूँ बच्चों को, तो भाई ने कहा कि हाँ सर बता दो, उनको पास होना भी मुश्किल हो जाएगा। जो ये सोच रहे हैं कि चालीस के एम सी क्यू में पास हो जाएंगे या फुल मार्क्स ले लेंगे, सब अच्छे से तैयारी कर लेंगे अगर अवेयर हो जाएंगे तो। यानी कि भाई इस वीडियो का मकसद है आप लोगों को अवेयर करना, साथ ही साथ आप लोगों की हेल्प करना, यानी कि बोर्ड तक ये बात पहुंचाना कि भाई या तो आप एग्ज़ाम का जो लेवल है उसको आसान कीजिए या फिर टाइम बढ़ाइए, ठीक है। यानी कि भाई इस वीडियो का सिर्फ सिर्फ एक ही मकसद है कि क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का जो टाइमिंग है वो आप थोड़ा इंक्रीज़ कीजिए या फिर आप लेवल को यहाँ पर डिक्रीज़ कीजिए। कोई भी एक काम करना पड़ेगा गाइज़, वरना बहुत ही प्रॉब्लम यहाँ पर हो सकती है। और मेरा यहाँ पर भाई किसी को कोई डराने का मेरा यहाँ पर मोटो नहीं है, मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को अवेयर कर रहा हूँ ताकि आपको आगे जाके दिक्कत ना आए। अब कुछ स्टूडेंट बोलेंगे कि भाई ये भाई पढ़ता ना हो क्या, मतलब ऐसे ही हो लफंडर वफंडर। तो भाई बहुत ही इंटेलिजेंट स्टूडेंट है, आप देख सकते हो टेंथ में 95% थे और मैथ के एग्ज़ाम में 99 नंबर थे इसके, ठीक है। तो ये मतलब ऐसे नहीं है कि कोई भी आके और कुछ भी बोल रहा है, बहुत ही इंटेलिजेंट स्टूडेंट ने ये बात कही है, तो आप लोग ये समझ सकते हो। और गाइज़ हमने पहले इसके ऊपर इसलिए नहीं बोला कि हम सोच रहे थे कि भाई चलो सैम्पल पेपर्स हैं वो ईजी आ जाएंगे, टाइम कम कर दिया तो। लेकिन भाई सैम्पल पेपर हैं या कहीं कि पेपर जो आ रहे हैं अभी नाइन्थ इलेवेंथ के, वो बहुत ही हार्ड आ रहे हैं। ऐसे ही मैं बात करूँ टेंथ की एसएसटी की, तो बहुत ही हार्ड पेपर आया है, सॉरी नाइन्थ का, नाइन्थ का जो एसएसटी का पेपर था बहुत ही हार्ड आया है। यानी कि भाई अगर तुम्हारे क्वेश्चंस भी देखे जाएं, ये देखो छोटे क्वेश्चंस तुम्हारे, इनको करने में भी भाई टाइम लगेगा। कहने को तो ये एक नंबर के क्वेश्चन है, लेकिन इनको करने में उतना ही टाइम लग जाएगा जितना कि तीन चार नंबर वाले क्वेश्चंस को करने में लगता है, ठीक है। अब कोई ज़्यादा ही इंटेलिजेंट है तो उसकी तो बात अलग है, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं एक नॉर्मल स्टूडेंट की। यानी कि गाइज़ इस पेपर्स को देखकर भाई स्टूडेंट बहुत परेशान हैं, चाहे वो नाइन्थ इलेवेंथ के हो, चाहे फिर अभी तुम्हारे तो हुए नहीं है टेंथ ट्वेल्थ वालों के। इसीलिए तुम्हारी हेल्प करने के लिए ये वीडियो बनाई है कि बोर्ड तक आप ये वीडियो पहुंचाएं, आगे से आगे इसको शेयर करें। जितना शेयर करोगे गाइज उतना ही अच्छा रहेगा, ताकि बोर्ड को आपकी परेशानी पता तो चले। सो गाइज मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि अगर कोई बड़ा अधिकारी या फिर हमारे कोई बड़े सर इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो सर प्लीज़ स्टूडेंट्स की यहाँ पर टेंशन को समझिए, यहाँ पर प्रॉब्लम को समझिए और प्लीज़ इस तरफ ध्यान दीजिए। आप कुछ भी कीजिए, या तो आप सैम्पल पेपर या कहीं की जो पेपर है उनके लेवल को आसान कीजिए, लेकिन इसमें भी गाइज एक दिक्कत है क्योंकि पेपर है वो ऑलरेडी छप चुके हैं। सो अब एक ही यहाँ पर हो सकता है इसका सॉल्यूशन की टाइमिंग को बढ़ाया जाए, ठीक है गाइज। सो यहाँ पर मैं फिर से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि अगर कोई बोर्ड का अधिकारी देख रहा है तो सर प्लीज़ स्टूडेंट्स की तरफ देखिए और इस पर विचार कीजिए। आप थोड़ा सा टाइम और इंक्रीज़ कर दीजिए ताकि स्टूडेंट्स को कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है। और ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाई क्योंकि कल बहुत सारे कमेंट आए टेंथ और ट्वेल्थ वालों के कि भाई हमारे लिए कुछ कीजिए। सो गाइज़ मैं भाई तुम्हारे लिए इतना ही कर सकता हूँ, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना सकता हूँ। अब आपका काम है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये बड़े अधिकारियों तक पहुँचे। सो गाइज़ बस आज की वीडियो में इतना ही। मैं एक बार फिर से यही कहना चाहूँगा कि सर प्लीज़ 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 ध्यान दीजिए इस तरफ और जो टाइमिंग है उसको थोड़ा इंक्रीज़ कीजिए ताकि स्टूडेंट्स हैं वो अच्छे से पेपर कर सकें। सो गाइज़ जय हिंद, जय भारत।